अलंकार तुम्हें डरा रहा है तो सही जगह पे आए हो। यहाँ पर हम अलंकार से संबंधित सब कुछ डाउट क्लियर करेंगे आपका, ठीक है। तो आज सबसे पहले हम यहाँ पे अर्थालंकार की बात करेंगे, क्योंकि शब्दालंकार को हमने पहले पढ़ा दिया है, ठीक है। तो अलंकार का मतलब हमने बता दिया था कि क्या होता है, एक शोभा बढ़ाने वाला। शोभा मतलब क्या होती है? शोभा मतलब तुम बहुत ही अच्छे दिखते हो और, और सूट वूट पहन लो, परफ्यूम वगैरह मार लो, ठीक है, तो क्या होगा, आपकी शोभा बढ़ जाएगी। क्रीम पाउडर, मेकअप वेकअप सब कर लो तो क्या हो जाएगा, शोभा बढ़ जाएगी आपकी, ठीक है। उसी तरीके से काव्य की शोभा कौन बढ़ाता है, अलंकार, ठीक है। तो ये चीज आपको क्लियर होनी चाहिए, ठीक है। अब इसमें आ, अगर हम बात करें अर्थालंकार की, तो अर्थालंकार क्या होता है कि जो अर्थ से, जो अर्थ से क्या बल, क्या बढ़ाए, काव्य की शोभा बढ़ाए, ठीक है। जो अर्थ द्वारा काव्य की शोभा बढ़ाता है उसे अर्थालंकार कहते हैं, ठीक है। अब इसमें कौन कौन से पार्ट होते हैं, उपमा अलंकार, रूपक अलंकार, उत्प्रेक्षा, अतिशयोक्ति, मानवीकरण, असंगति, विरोधाभास। वैसे बहुत होते हैं, लेकिन मुख्य रूप से मैंने यहाँ पर लिखा है और हम लोग ये पांच टाइप के पढ़ेंगे आज, ठीक है। और दूसरी बात मैं आप लोगों को एक चीज बताना चाहता हूँ कि जो बच्चे अभी पढ़ रहे हैं किसमें, नाइन टेंथ में, ठीक है, तो उनके लिए हमने एक अलग से नया चैनल डेडिकेटेड उन्हीं के लिए बनाया है, जिसका नाम है एमएस एजुकेशन फाउंडेशन। पूरा नाम डालिएगा एमएस एजुकेशन फाउंडेशन और इसको सब्सक्राइब करिएगा। इस पर अभी जब तक आपकी परीक्षा नहीं हो जाती, एग्जाम नहीं हो जाते, तब तक इस पे सारे वीडियोस, ठीक है, सारे वीडियोस इस पे आपको शॉर्ट ट्रिक्स में यहाँ पे आते रहेंगे और बनते रहेंगे, ठीक है। तो चैनल जरूर सब्सक्राइब करिएगा। और अब आते हैं हम लोग किस पे, अपने नोट्स पे, ठीक है। तो यहाँ पर एक बात होगी कि अलंकार की, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ते हैं उपमा अलंकार, ठीक है। मैं कोई परिभाषा या ये सब चीजें नहीं दूंगा जो आपको बोर करे। हमको पता है कि आप लोग बहुत ज्यादा जल्दी बोर हो जाते हो, है ना, तो बोर, बोर करने वाला काम जो है मैं नहीं करने वाला हूं। उपमा, देखिए यहाँ पर क्या है, उपमा, उप और उसका मा। तो उप मतलब होता है के निकट या समीप, हमारे पास आओ, तो ये क्या हो गया, उप हो गया, ठीक है। और माँ मतलब क्या होता है यहाँ पर बताओ, माँ का मतलब क्या होता है, मापना और तोलना, ठीक है। तो अगर किसी से कोई किसी का कंपेयर करो, क्या होता है, ध्यान से सुनना, किसी से किसी का कंपेयर करते हैं, ठीक है, किसी से किसी का कंपेयर करते हैं तो वहां पर क्या हो गया, उपमा। उपमा इसमें क्या होता है, इसमें वही कि उपमेय से उपमान की तुलना हो, ठीक है, उपमेय से उपमान की तुलना हो गया है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, उपमा, ठीक है। उपमेय क्या होता है, जिस जिसकी उपमा दी जाती है, और उपमान क्या है, जिससे उपमा क्या है, दी जाए, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोग क्या बोलते हैं, थोड़ी सी थोड़ी सी TRICK देख लेते हैं भाई साहब। TRICK आ ये ये बस TRICK, इसी का तो इंतजार था, है ना। सब लोग यही कह रहे थे कि इसका इंतजार था। तो TRICK देखो कि जहां पर साय, सी आए, से आए, सम आए, जिमी, जो, है ना, ऐसे अगर कोई शब्द दिखेगा, जैसे कोई काव्य है, है ना, उस काव्य में अगर सा दिख गया, है ना, जैसे चांद सा रोशन चेहरा, है ना, चांद सा रोशन चेहरा, तो सा, तो सा ये इसमें क्या हो गया, उपमा अलंकार हो गया, ठीक है। अब इसका एग्जाम्पल्स देख ले। देखिए यहाँ पे ये चांद सा रोशन चेहरा, ये झील सी नीली आंखें, तो सा या सी, ये दोनों जो उदाहरण है किसके हैं, ये उपमा अलंकार के उदाहरण है, ठीक है। अब मैं एक जनरल जो है वो उदाहरण देख लेता हूं। देखो हरि पद कोमल कमल से, है ना, तो यहाँ पर क्या है, हरि पद, पद मतलब होता है पैर, हरि क्या, हरि मतलब ईश्वर, तो हरि के पद कोमल है, किससे, कमल से, कमल से भी कोमल है, है ना। तो ये क्या है, मापा जा रहा है, कंपैरिजन हो रहा है, किसके किसके किसका कंपैरिजन हो रहा है, कमल का कंपैरिजन किससे हो रहा है, विष्णु भगवान के पैर से हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर से, यहाँ पे पड़ी थी विकराल बिजली सी विकराल, ठीक है, तो सी, तो यहाँ पर क्या हो गया, उपमा अलंकार हो गया, समझ गए। मुख बाल रवि सम, सम, तो सम सा सी से इस तरीके का आएगा तो समझ लेना रूपक है। अब देखो, अब मतलब उपमा है। रूपक का देखो, रूपक में क्या होता है, यहाँ पर उपमेय को उपमान के रूप में दिखाया जाता है। कहने का मतलब उसमें क्या हो रहा था, कंपेयर हो रहा था, लेकिन इसमें क्या है, उसी के रूप में ही दिखा दिया, यहाँ पे कंपेयर नहीं किया, मतलब सेम टू सेम वही है, है ना, डुप्लीकेट हो गया, है ना। कि ये तो वैसा ही है, ये तो वैसा ही है जैसे आप लोग कहते हैं ना कि ये तो ऋतिक रोशन जैसा लग रहा है, अपने दोस्तों को कहते होगे कि ये तो ऋतिक रोशन है, ये तो कैटरीना कैफ है, है ना, तो ऐसा हो गया। तो यहाँ पे रूपक मतलब उसी के जैसा दिखने वाला, सेम टू सेम। तो इसके लिए TRICK क्या है भैया, है ना, रूपक के लिए, रूपक के लिए एक तो बहुत है 99% ये हो जाता है कि यहाँ पर क्या होता है, ये योजक चिन्ह, ठीक है, ये जो साइन है योजक चिन्ह का है, ठीक है, ये अधिकतर लगा होता है किसमें, रूपक अलंकार में, है ना। तो इस इससे आप आदमी जो है पहचान लेगा कि ये रूपक अलंकार है। लेकिन हाँ, यहाँ पे उपमा और उत्प्रेक्षा अगर नहीं होगा तो यहाँ, और यहाँ पे ये लगा हो तो यहाँ पे समझ लीजिए कि डेफिनेटली क्या हो जाएगा, रूपक अलंकार हो जाएगा, ठीक है।
अब यहाँ पे देखो क्या कह रहा है कि मैया मैं तो चंद खिलौने लई हूं, है ना। मतलब क्या कह रहा है कि मैया मुझे कैसा खिलौना चाहिए, चंद्रमा, सामने देखो चंद्रमा है, मुझे वही वाला खिलौना चाहिए, वो वाला, ठीक है। तो मतलब किसी और का नहीं चाहिए, मतलब वही वाला, वही सा, है ना, मतलब उसी का ही डुप्लीकेट मुझे चाहिए या वही चाहिए, ठीक है ना। तो वो क्या हो गया, उसके रूप जैसा, ठीक है। तो इसमें जो है वो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे क्या हो, जो योजक चिन्ह हो, तो यहाँ पे मैक्सिमम टाइम में मान सकते हैं 99%, 1% कुछ अपवाद होते हैं, ये उसके लिए मैं नहीं कहता हूं, लेकिन 99% अगर यहाँ पे है तो आप मान लेंगे रूपक अलंकार हो जाएगा। अब उत्प्रेक्षा को देख लीजिए, बहुत सरल है, उत्प्रेक्षा को बहुत सरल होता है, ठीक है। अब देखो, जो मान लिया जाता है, है ना, जो मान लिया जाता है, मानने का मतलब क्या है, कैसे मान लेंगे, है ना। जैसे कि अगर आ, कोई क्रिकेटर है जैसे विराट कोहली, है ना, तो कुछ लोग कहेंगे कि विराट कोहली कैसा है, मानो सचिन जैसा खेल रहा है, विराट कोहली मानो सचिन जैसा खेल रहा है, तो मानो ऐसा खेला जैसे मानो सचिन हो, ऐसा कर, ऐसा बोलते हैं कुछ लोग, है ना। तो जैसे एक उसकी मूर्ति बनी थी, उनकी मूर्ति बनी थी सचिन तेंदुलकर की, तो कहते हैं ये मूर्ति मानो कि स्टीव स्मिथ की है, है ना, स्टीव स्मिथ की जो मूर्ति है, है ना, वानखेड़े में जो लगी हुई थी। तो ऐसे करके मतलब मानो, है ना, ऐसा लग रहा है कि मान रहे हैं, मान, माना, ठीक है। तो यहाँ पर ये समझ लो कि संभावना, उत्प्रेक्षा का मतलब क्या होता है, संभावना। जब यहाँ पे किसी की संभावना बताई जाए, जहां उपमेय में उपमान की संभावना बताई जाए, संभावना यानी हो सकता है, है ना, लग रहा है मुझको, यहाँ पे संभावना हुई, ठीक है, हाँ माना की, तो जब संभावना बताएंगे तो यहाँ पर क्या होगा, उत्प्रेक्षा अलंकार होगा, ठीक है। इसका सबसे सरल तरीका क्या है कि अगर कहीं पर भी आपको ये दिख जाए कि उसमें मनु है, मन हो, मनहु है, मानो है, जनु है, जान है, जनहु, जानो, ठीक है, ठीक है, तो यहां पर कहीं भी अगर मनु मन मानो मनहु जनु जन जानो जनहु, अगर इनमें से कोई भी एक ऐसा शब्द अगर आपको काव्य में दिख गया, आपके पेपर में आया, अगर आया कि सोहत ओढ़े पीठ पर श्याम सलोने गात मनहु नीलमणि शैल पर आतप प्रयो प्रभात, ठीक है, तो मनहु आपको ये एग्जाम्पल दिया और पूछा कि यहाँ पे कौन सा अलंकार है, तो तुमको क्या करना है, मनहु लगा दिया है, तो मतलब सीधे सीधे है कि ये क्या है, उत्प्रेक्षा अलंकार हो जाएगा, ठीक है। अगर आगे बात करें, आगे कौन सा है भैया, अतिशयोक्ति, या सुनो ना संगमरमर कि ये दीवारें कुछ भी नहीं है आगे तुम्हारे, और तेरे वास्ते मैं तो चांद लाऊंगा, और ऐसे कुछ है ना कि तेरे वास्ते तो मैं तो चांद लाऊंगा, है ना, फलक से तोड़ ले आऊंगा, तो ये सब क्या है, अतिशयोक्ति ही है। अतिशयोक्ति मतलब बढ़ा चढ़ा कर कहना, ठीक है। मतलब ये समझ लीजिए कि कोई प्रैक्टिकल बातें नहीं है, प्रेमी प्रेम, प्रेमी है और उसकी प्रेमिका है, तो उसके लिए बहुत सारी जो मनगढ़ंत रचनाएं हो रही होती हैं, है ना, कि अरे चलो तो मैं सितारों के शहर में तुमको लेके चलता हूँ। सितारों का शहर कैसे, तुम आसमान में अंतरिक्ष में थोड़ी जाओगे, ठीक है। तो इसका मतलब यही होता है। ये क्या है कि मन मन, इसमें क्या है कि बहुत बढ़ा चढ़ा के बोलेंगे, बहुत हाई फाई बोल देंगे, एकदम रिझाने के लिए बोल देंगे, ठीक है। तो देखिए जैसे यहाँ पे क्या है कि लंका सगरी जल गई गए निशाचर भाग, इसका पूरा जो है कि हनुमान की पूंछ में लगन न पाई आग, लंका सगरी जल गई गए निशाचर भाग, है ना, कि हनुमान की पूंछ में, हनुमान की पूंछ में क्या है, आग भी नहीं लगी थी, है ना। जो एक्सप्लेन कर रहे हैं, है ना, जो कैसे एक्सप्लेन कर रहे हैं, हनुमान जी ने जो लंका जला के आए तो यहाँ पे क्या हुआ कि जब गए श्री राम के पास और पता चल गया कि हनुमान जी, अरे अरे हनुमान जी का क्या बताएं कि गए थे वहां पे लंका में, हनुमान जी के बताओ कि जो पूंछ है उसमें आग लगी भी नहीं थी और पूरा पूरा लंका एकदम धुरिया गया, है ना, ऐसे बता रहे हैं, बहुत बढ़ा चढ़ा के बता रहे हैं, है ना। मैंने पेपर लिखा भी नहीं था और पूरे के पूरे नंबर आ गए, है ना। तो ये क्या है, अतिशयोक्ति, मतलब पूरा का पूरा क्या है, अतिशयोक्ति है, बढ़ा चढ़ा के, अतिशयोक्ति, है ना, अति यानी अति कर देना, ठीक है, बढ़ा चढ़ा के। तो इसमें बहुत सी बढ़ा चढ़ा कर प्रस्तुत किया गया है, तो इसमें समझ लेना कि ये क्या है। हाँ, जैसे ये बोला ना, सुनो ना संगमरमर की ये दीवारें कुछ भी नहीं है आगे तुम्हारे, है ना। हाँ, और एक बोलते हैं ना कि चांद सी महबूबा हो मेरी कब ऐसा मैंने सोचा था, हाँ तुम बिल्कुल वैसी हो जैसा मैंने सोचा था, है ना, चांद तुम्हारे आगे कुछ नहीं है, टेढ़ा है, है ना, ऐसे बोलते हैं, ए चांद हमने भी एक चांद देखा है, तुझ में तो दाग है मैंने बेदाग देखा है, है ना, समझ गए। ए चांद हमने भी एक चांद देखा है, तुझ में तो दाग है हमने बेदाग देखा है। तो ये क्या है, ये अतिशयोक्ति तो है, हाँ, बढ़ा चढ़ा के बोल लो, ठीक है। अब यहाँ पे मानवीकरण पे आ जाते हैं। मानवीकरण में क्या है कि इसको मानवीकरण यानी मानव के जैसा दिखाए। अगर फूल पत्ती जो निर्जीव चीजें हैं, निर्जीव का मतलब होता है नॉन लिविंग थिंग्स, ठीक है, जैसे ये रिमोट है, है ना, तो रिमोट क्या है, नॉन लिविंग है। अब इसको अगर मैं ये कह दूं कि मानव जैसे चले, है ना, ऐसा कह दें कि ये मानव जैसा चल रहा है, या लिविंग थिंग्स से कंपेयर करें तो क्या हो जाएगा, तो वहां पे मानवीकरण हो जाएगा। समझ गए। अब यहाँ पे देखो, जहां निर्जीव या प्राकृतिक पदार्थ को मानव के रूप में प्रस्तुत करें तो वहां पे क्या हो जाएगा, मानवीकरण। जैसे बीती विभावरी जागरी, अंबर पनघट में डुबो रही ताराघट उषा नगरी। ठीक है, अब देखिए ताराघट उषा नगरी, अब क्या है कि रात को, रात को कह दिया कि डुबो रही कि नहीं रे डुबो रही, मतलब कहने मतलब रात और दिन को किससे कंपेयर कर दिया, रात और दिन कैसा है, एक भावनात्मक शब्द है, लेकिन फिर भी उसको लिविंग थिंग्स में दिखाया जा रहा है, तो इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब मानवीकरण किया गया। तो जहां पर ऐसा एग्जाम्पल दिखे कि जहां पर किसी निर्जीव चीजों को जैसे फील, फूल, पत्ती, ये सब चीजें हैं, तो इसको क्या कहेंगे, इसको अगर मानव जैसे दिखाया जाए, है ना, तो क्या कहेंगे, मानवीकरण अलंकार। ठीक है, तो ये चीज हो गई, मानवीकरण तक मैं आज पढ़ाऊंगा आपको। तो आई होप कि आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा। और फिर से मैं एक चीज बता दूं कि जो भी बच्चे अगर नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ या जो एकेडमिक्स में मतलब क्या कहते हैं स्कूल स्कूलिंग कर रहे हैं अभी, तो आप लोग क्या है कि एमएस एजुकेशन फाउंडेशन ये चैनल है, इसको सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, जिससे आपको बहुत बेनिफिट होगा। यहाँ पर मैं सारी वीडियोस जैसे पद परिचय से लेके जितने भी वीडियोस होते हैं, जो भी टॉपिक्स होते हैं, साथ ही साथ मैथ्स की भी क्लासेस चलेंगी, साइंस की भी क्लासेस चलेंगी, और सब कुछ एकदम शॉर्ट में ही हमारे यहाँ पढ़ाएगा, पढ़ा जाएगा। तो आप लोग देख सकते हैं और सब्सक्राइब जरूर कर सकते हैं। ठीक है, या अपने जो भी अगर आप बड़े हैं और तो आपके कोई छोटे हैं उनको अगर सब्सक्राइब कराना है तो वहां पे भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ठीक है, और कमेंट करके बताइएगा कि वीडियो आपको कैसा लगा। बहुत मेहनत लगती है तो एक लाइक तो बनती है। ठीक है, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।